हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हो? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, मस्त होंगे और तंदुरुस्त भी होंगे मेरी तरह। तो भाई साहब, आप लोग की तैयारी बिल्कुल कैसी चल रही है? अच्छा, मैं बार बार भाई साहब कहती हूँ तो फिर कुछ लोगों का मेरे पास ऐसा आ, आया है बात कि मैडम आप हमेशा भाई साहब क्यों कहते हो? ठीक है, क्योंकि मैं बता देती हूँ बच्चों, इसका भी एक लॉजिक है। एक्चुअल में ये है ना कि हमारे पापा जो हैं, हमारे मेरे पापा जो हैं वो क्या है कि सुबह जब हमको उठाते हैं ना तो हमको बोलते हैं कि भाई साहब उठो, तो वो कहीं ना कहीं वो मेरे दिमाग में बैठा हुआ है और यही जो है तुम लोगों को के ऊपर या आप सभी लोगों के ऊपर मैं क्या करती हूँ, चिपका देती हूँ। ठीक है, तो दिमाग में वो चीज़ें बैठ जब जाती है ना, कहने का मतलब ये है जब आप किसी चीज़ को बार बार पढ़ते हो या सुनते हो तो वो आपके ना कहीं ना कहीं वो दिमाग में घूमती है। ऐसे क्या होता है, इससे ना याद होता है। ये सब चीज़ें दिमाग दिमाग में कब किसी कोई चीज़ घूमती रहती है, जब आप कंटिन्यू किसी चीज़ को देखते हो या कहते हो। ठीक है, इसीलिए मेरे मुंह से ये सारे शब्द जो है निकलते हैं। तो भाई मेरे साथ बिल्कुल आप बने रहो। चलिए भाई, आज के लेक्चर में हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं इस पर हम बात करेंगे। पांचवें यूनिट के ऊपर बात करेंगे और पांचवें यूनिट में आपके एक अंक वाले जो प्रश्न है उस पर हम पूरा बात करेंगे। और पांच यूनिट, क्योंकि चार तक हमारा कंप्लीट हो चुका है, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जहां तक बनते हैं उसके बारे में मैंने बात किया, डिस्कशन किया। अगर आपको और लगता है कि मैडम इस चैप्टर से और डिटेल थोड़ा बता दीजिए और किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, तो आप मुझे पहले कमेंट करेंगे, फिर मैं देखूंगी हाँ बच्चे ध्यान दे रहे हैं मुझे, तब मैं आप लोगों के लिए फिर से बनाना शुरू करूंगी। ठीक है, तो चलिए मैं स्टार्ट करते हैं आज के सेशन में। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, वन मार्क्स के क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे। तो कक्षा बारहवीं के जीव विज्ञान के विद्यार्थियों, सत्तर में सत्तर पाने के लिए क्या हो जाओ, तैयार हो जाओ मेरे साथ में। ठीक है, क्योंकि सत्तर में सत्तर लाना है तो भाई साहब आपको ध्यान तो देना पड़ेगा। चलिए तो आते हैं यूनिट फाइव, एक अंक वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। कहां कहां से एक नंबर के उठाएगा वो, ऐसा हम देखेंगे कि कहां से उठा सकता है, कैसे बन सकते हैं, उस पर हम पूरा बात करने वाले हैं। क्योंकि मैं बार बार रिपीट करती हूँ, एक अंक वाले जो प्रश्न होते हैं वो बदल जाते हैं। ठीक है, चांसेस है इस तरीके से आ सकते हैं। चलिए आते हैं आपके एक अंक वाले अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करें तो एक अंक वाले फिफ्थ यूनिट में, यूनिट पांच में अगर हम बात करें तो इसमें चार अध्याय होते हैं मुख्यतः। पहला अध्याय जिसको हम कहते हैं जीव और समष्टियां। जीव और समष्टियां के बारे में बात की है, जनसंख्या के बारे में बात की गई है जीवों की, पारिस्थितिक तंत्र के बारे में बात की, इकोसिस्टम के बारे में बात हुआ है, जैव विविधता है ना, जैव विविधता यानी कि बायोडायवर्सिटी के बारे में हम बात करेंगे, उनका संरक्षण कैसे करें और पर्यावरणीय मुद्दों के बारे में। यानी कि अगर चारों चैप्टर को अगर ध्यान से अगर तुम देखोगे तो ये कहीं ना कहीं आपके इन्वायरमेंटल से ही रिलेटेड है, यानी कि पर्यावरण से ही रिलेटेड है।
चाहे पारिस्थितिक तंत्र पढ़ोगे तब पर्यावरण, जीवों के बारे में पढ़ोगे तब पर्यावरण के बारे में मिलेगा तुम लोगों को, जैव विविधता पढ़ोगे तो जीवों की विविधता यानी कि पर्यावरण से रिलेटेड, यानी कि चारों ही चैप्टर की अगर बात करोगे तो पांचवा यूनिट जो पूरा जो चैप्टर है वो इन्वायरमेंट के ऊपर है। बहुत ईजी चैप्टर है, मतलब पर्यावरण से ही रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा वो पर्यावरण से ही रिलेटेड ही क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। पर्यावरण सोच के हल्के में मत लेना, पता चला अरे मैडम पर्यावरण है, छठा, ऐसा वाला काम नहीं करना, ठीक है। क्योंकि पर्यावरण सुनते हो तो सब लोग तो समझते हैं कि बस आसपास का वातावरण पर्यावरण कहलाता है, लिख दो खत्म। नहीं भाई साहब, इसको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा सा दिमाग लगातार बारहवीं पहुंच गया तो फिर अल्लू पल्लू क्वेश्चन तो देगा नहीं, तो इस पर हम बात करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आपके Unit 5 में चार चैप्टर और चारों चैप्टर में क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं इस पर हम बात करेंगे। तो पहला चैप्टर क्या है, जीव और समष्टियां। देखते हैं कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं। चलिए पहला है, लाइकेनों में शैवाल एवं कवक के मध्य किस प्रकार का सहसंबंध पाया जाता है? तो ध्यान रखेंगे सह परोपकारिता। सह परोपकारिता का मतलब ये होता है बच्चे, लाइकेन, लाइकेन, लाइकेन में क्या होता है, लाइकेन, लाइकेन में ही शैवाल और कवक दोनों के गुण पाए जाते हैं। दोनों के गुण का मतलब ये होता है, लाइकेन जो होता है, कवक जो होगा वो भी होगा उपस्थित और शैवाल होगा वो भी उपस्थित होगा। इसका मतलब ये है लाइकेन और कवक आपस में जुड़े रहेंगे और आपस में एक दूसरे से संबंधित होते हैं। यानी कि शैवाल अगर इससे कुछ न्यूट्रिशन ले रहा है, ठीक है, शैवाल जो है अगर कवक से न्यूट्रिशन ले रहा है तो कवक भी बदले में शैवाल को कुछ देगा। कहने का मतलब मिली जुली भगत है ये, ठीक है, मिला जुला भगत है। कहने का मतलब शैवाल और कवक आपस में दोनों ही एक साथ संबंधित होते हैं, उसी को हम बोल देते हैं लाइकेन, ठीक है। ये कौन सी क्रिया है, तो किस प्रकार का सहसंबंध बता रहा है, तो सहपरोपकारिता बोलते हैं ना भाई, तू मेरा हेल्प कर तभी मैं तेरा हेल्प करूंगा, ठीक है, ये दोनों के बीच यही क्रिया है, ठीक है। तो ये दोनों आपस में सहपरोपकारिता संबंधित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन्हीं दो मुक्त प्लावी पौधों के नाम पूछ दिया तो हाइड्रीला और साल्विया। ऐसे भी क्वेश्चन जो होते हैं एक मार्क्स में दे देते हैं, कभी-कभी उनका दिमाग फिर गया तो फिर कैसे करोगे, है ना। तो फिर हाइड्रीला और साल्विया के बारे में याद रखना आप लोगों को। नेक्स्ट क्या दिया है, किसी एक मैंग्रोव पौधे का नाम पूछा है। मैंग्रोव पौधा कौन सा है भाई, राइजोफोरा। इतना लिखो खत्म करो, ठीक है। एक अंक का प्रश्न है, महाभारत नहीं लिखोगे, फिर से रिपीट करती हूँ, जो आता है सिर्फ उतना लिखोगे। ठंडे वातावरण में रहने वाले स्तनधारियों के कान व पैर छोटे होते हैं, ये किस नियम की आपूर्ति करते हैं? ये बहुत एक बार पूछा गया है, कौन से में, 2019 में आया है, एलन का नियम, ठीक है। तो ये एलन का नियम है और कहता है कि ठंडे वातावरण में रहने वाले स्तनधारी जो होंगे उनके कान और पैर छोटे होते हैं। अब देखे ही होंगे, ये एलन का नियम है, ठीक है।
क्वेश्चन है, हर्मिट क्रेब व सी एनोमोन के मध्य क्या संबंध क्या उसके संबंध को क्या बोलते हैं? उनके मध्य जो संबंध है उसको क्या बोलते हैं? सहजीवन, यानी कि प्रोटोकोऑपरेशन के नाम से जाना जाता है। सहजीवन, साथ साथ रहने वाले, ठीक है। तो ये हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चौदह अध्याय में आते हैं तो पारिस्थितिक तंत्र से, तो इसमें कैसे कैसे एक अंक वाले प्रश्न बनते हैं भाई साहब? तो आता है इकोसिस्टम शब्द इंपॉर्टेंट है, नाच के पढ़ो, गा के पढ़ो, कूद के पढ़ो, जो करके पढ़ो, याद रखो, ठीक है। लेकिन इकोसिस्टम का शब्द का प्रयोग किस वैज्ञानिक ने दिया है, इसके बारे में झूम झूम के गाओ एजी टेस्ले के साथ में, ठीक है। तो एजी टेस्ले एक ऐसे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने इकोसिस्टम यानी कि पारिस्थितिक तंत्र की बात की है, इन्होंने ही इस शब्द को बताया। कौन सा पारिस्थितिक तंत्र तुलनात्मक रूप से कम स्थायी, अगर कम स्थायी बोलेगा तो मरुस्थल, क्योंकि मरुस्थल में तो ज्यादा पेड़ पौधे पाए नहीं जाते, आपको पता ही है, ठीक है। कौन सा पारिस्थितिक तंत्र सर्वाधिक, सर्वाधिक बोल दिया, ठीक है, स्तरीकरण प्रदर्शित करता है तो जल का, ठीक है, जल में बहुत सारे स्तर पाए जाते हैं तो जल का पारिस्थितिक तंत्र सर्वाधिक स्तरीकरण कहलाता है, ठीक है। बहुत सी खाद्य श्रृंखलाओं के परस्पर जुड़ने के कारण निर्मित संरचना को क्या बोलते हैं? खाद्य जाल, क्योंकि हमको पता है एक जीव, एक जो खाद्य जो होता है, कई सारे खाद्य श्रृंखला, मतलब एक जीव जो होते हैं बहुत भोजन के लिए अनेक जीवों पर निर्भर होते हैं, यही तो खाद्य जाल बना देता है, इसी को कहते हैं क्या? खाद्य जाल। कोई एक जैसे प्लांट है तो क्या प्लांट के ऊपर, यानी कि ये जैसे घास है, क्या घास के ऊपर कोई एक जीव ही बस निर्भर होगा क्या? नहीं, घास को तो खरगोश भी खा रहा है, ठीक है, इसको गाय भी खाती है, इसको खरगोश है, गाय है, बकरी भी खाती है, मतलब कोई एक खाद्य के लिए कोई एक जीव निर्भर नहीं होता, बहुत सारे जीव क्या होते हैं, आपस में निर्भर होते हैं और एक श्रृंखला का निर्माण नहीं करते, एक जाल का निर्माण करते हैं और उस जाल को कहते हैं खाद्य श्रृंखला, ठीक है। तो खाद्य श्रृंखला, अच्छा ध्यान देना, खाद्य श्रृंखला का मतलब एक श्रृंखला बनाना, जाल का मतलब नेटवर्क बनाना। जब बहुत सारे भोजन पर डिपेंड होंगे, बहुत सारे एक भोजन पर बहुत सारे जीव अगर डिपेंड होंगे तो जाल बनाएंगे, यदि एक ही अगर फूड पर एक जीव निर्भर होगा तो श्रृंखला बनाएंगे, ठीक है। चलो, तो जाल मतलब समझ आ गया, एक फूड पर बहुत सारे जीव निर्भर होना। नेक्स्ट क्या लिखा है, सर्वाधिक उत्पादकता प्रदर्शित करने वाले पारिस्थितिकी तंत्र का नाम, ये इंपॉर्टेंट है, आईएमपी, ये आता है पेपर में, ठीक है। तो महासागरी याद रखोगे, महासागरी सबसे ज्यादा आपका उत्पादकता, सर्वाधिक उत्पादकता प्रदर्शित करने वाला पारिस्थितिक तंत्र है और महापारिस्थितिक तंत्र भी, भी आता है सबसे बड़ा। बड़े पारिस्थितिक तंत्र को क्या बोलते हैं? जीवोम कहते हैं। इंपॉर्टेंट बच्चा पार्टी लोग इसको जरूर याद रखोगे, जीवोम कहते हैं।
एक खाद्य श्रृंखला में सर्वाधिक संख्या कितनी होती है? अच्छा, ये, ये भी याद रखना, एक खाद्य श्रृंखला में सर्वाधिक संख्या किसकी होती है? किसकी का मतलब क्या हो गया? हमने पढ़ा है पारिस्थितिक तंत्र, याद करो याद करो याद करो। पारिस्थितिक तंत्र में आपने पढ़ा होगा कि सबसे पहले क्या होता है? उत्पादक होता है महानो, उसके बाद होता है क्या? उत्पादक के बाद क्या होता है? उपभोक्ता होता है, उसके बाद क्या होता है? अपघटक होता है। तो अपघटक यानी कि कवक, जीवाणु है ना, यही अपघटक में आते हैं, डिकम्पोज करने वाले। तो सबसे ज्यादा संख्या अपघटक की ही पाई जाती है, ठीक है। वही तो आपके पूरे शरीर को, पेड़ पौधे को क्या करते हैं? कन्वर्ट करते हैं, डिकम्पोज कर देते हैं, ठीक है। चलो तोड़ देते हैं। ओजोन परत की मोटाई की किस इकाई में नाप, इंपॉर्टेंट लिखा है, 2020 में दोनों प्रश्न आ चुके हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो डॉब्सन इकाई में नापा जाता है ओजोन लेयर। ओजोन परत पता है ना, ओजोन छिद्र अब आजकल तो छिद्र हो गया है क्योंकि पूरा अल्ट्रावायलेट किरणें तो इसमें आ गई है और छेद कर ली हमारे ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, कार्बन डाइऑक्साइड गैसों की वजह से हमारा ओजोन परत क्या हो गया है, कम हो गया है, ठीक है, नष्ट हो रहा है धीरे धीरे, खत्म, मतलब छेद आ गया उसमें, ठीक है। तो इसकी इकाई को डॉब्सन इकाई से नापते हैं, इसको ध्यान रखेंगे। हमारे देश में अवरोधक प्रकार की प्रवाल भित्तियां कहाँ मिलती है, कहाँ मिलती है? तो आप बताओगे हमारे देश में अवरोधक प्रकार की भित्तियां जो है केंद्र शासित प्रदेश में यानी कि लक्षद्वीप में पाई जाती है, ठीक है। हालांकि इसके आने के चांसेस कम है, लेकिन फिर भी इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। पारिस्थितिकी किन के बीच का परस्पर है? तो सीधी सीधी बात है जीवधारियों का पर्यावरण के बीच, जीवधारी और पर्यावरण आपस में, वातावरण का जीवों के बीच और जीवों का वातावरण के बीच आपस में क्या होता है? इंटरेक्शन होता है, यानी कि अंतर संबंधित होते हैं। इसी को हम लोग बोलते हैं पारिस्थितिकी के। पढ़े होगे पारिस्थितिकी तंत्र में, पढ़े होगे ना, जीवों का वातावरण के साथ, वातावरण का जीवों के साथ परस्पर इंटरेक्शन, अंतर संबंध, इसी को क्या बोलते हैं? इसी को बोलते हैं पारिस्थितिकी बोलते हैं, ठीक है। एक वृक्ष पारितंत्र में जैव भार का पिरामिड कैसा बनेगा भाई? वृक्ष का कैसा बनता है? ध्यान देना, पिरामिड सीधा बनता है। वृक्ष का पिरामिड कैसा बनता है? अगर हम भार की बात करें तो सीधा बनता है, ठीक है। जैव संगठन का सबसे निम्न सजीव स्तर कौन सा है? तो ये है आपका निम्न सजीव स्तर जो है कोशिका कहलाता है, क्योंकि जब भी एक कोशिका होती है वो सबसे निम्न स्तर कहलाती है, विभाजन हो करके उसमें ऊतक, फिर अंग, फिर अंग तंत्र का निर्माण कर देता है, ठीक है। तो बेचारा कोशिका क्या है? सबसे निम्न सजीव कोशिका कहलाती, ठीक है, निम्न सजीव है। नेक्स्ट देखो पंद्रहवें अध्याय में आते हैं चिपको आंदोलन। चिपक के आंदोलन हुआ था, तो चिपको आंदोलन किस व्यक्ति से संबंधित है? सुंदरलाल बहुगुणा, आपने सुना होगा, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत, बहुत पूछता है ये, ठीक है। और नहीं भी पूछता तो भी आप याद रखेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट है ये चीज, कभी-कभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है, ठीक है। चिपको आंदोलन तो सुंदरलाल बहुगुणा, ठीक है, बहु को गुणा कर दो तो बहुगुणा हो गया, तो चिपको आंदोलन सुंदरलाल हो गया, सुंदर सा है। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? इंपॉर्टेंट है, जिम कार्बेट। क्या है? Jim Corbett. जिम में जाओ और कार्बेट, ठीक है, जिम कार्बेट। जैवमंडल की जैविक विविधता का मूलभूत आधार क्या होता है? तो जीन होता है, ठीक है। जब भी हम ऐसा छोटा छोटा क्वेश्चन पढ़ते हैं तो इस सब चीज को ना लगता है कि अरे क्या बता रही है मैडम, आएगा कि नहीं, ऐसा मत सोचना। ये ऐसे टॉपिक हैं जो पूछे यानी कि पूछे जाने की संभावनाएं ज्यादा हो जाती है। जब आप पूरा थ्योरी पढ़ते हो ना तो बीच बीच में क्वेश्चन निकालना, एक एक नंबर के क्वेश्चन ऐसे निकल जाते हैं और ऐसा आ जाता है उनको पता भी नहीं चलता, ठीक है, चेंज हो जाता है। तो जैवमंडलों की जैविकता का मूलभूत आधार क्या हो गया? जीन। प्रकृति संतुलन में महत्वपूर्ण योगदान कौन करते हैं? तो कौन करते हैं भाई साहब? प्रकृति को संतुलन में वन्यों के जीव करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या लिखा है? जैव विविधता के कोई तीन लाभ बताइए। अब आपको यहाँ पर से जो प्रश्न आएंगे वो तीन अंक वाला आएगा, हालांकि इसको मैं नेक्स्ट लेक्चर में बताने वाली हूँ तीन अंक के प्रश्न में, ठीक है। चलो आते हैं नेक्स्ट प्रश्न क्या है, एक अंक के प्रश्न के ऊपर हम बात करेंगे। ये सारे के सारे थ्री अंक वाले प्रश्न हो गए। हम फिर आते हैं सोलवा चैप्टर में, क्या का क्वेश्चन पूछता है? बी, अच्छा ये इंपॉर्टेंट है, ये लिखा हुआ है 2021 करके। बीओडी का पूरा नाम पूछा गया है 2021 में, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड इसका पूरा नाम है, biological oxygen demand, full form जरूर याद रखें, ठीक है। जैसे W H O, World Health Organization, इसका भी फुल फॉर्म याद रखोगे, डब्ल्यू एच ओ का, ठीक है, डब्ल्यू एच ओ का याद रखोगे। वायु प्रदूषण करने वाले दो प्रमुख कौन हमको पता है, सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड। अब पता नहीं पढ़ोगे तो बता लोगे, सबसे ज्यादा प्रदूषित करता है वायु को। CO2 carbon dioxide का कितना प्रतिशत है हमको पता है, 0.03% होता है, नाइट्रोजन का अठहत्तर प्रतिशत होता है, एक ऑक्सीजन का 21% होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का 0.03, ठीक है। नाइट्रोजन जो होता है, नाइट्रोजन गैस कितना होगा? नाइट्रोजन अठहत्तर होगा भाई साहब, ऑक्सीजन कितना होगा? 21 होगा, CO2 कितना होता है? 0.03 होता है, 1% आर्गन के आसपास होता है, ठीक है। तो ये हो गया। पीएन का पूरा नाम क्या है? परऑक्सी एसिटाइल नाइट्रेट है। हालांकि इसका पूछे जाने के चांसेस कम है, लेकिन ये आ गया तब क्या करोगे, इसलिए इसको याद रखोगे परऑक्सी एसिटाइल नाइट्रेट, ठीक है। चलो आगे पढ़ते हैं फटाफट। अब आते हैं, ये लिखा डबल हो गया, क्लोरोफ्लोरोकार्बन हमको पता है सीएफसी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, तो इसका नाम याद जरूर रखोगे क्लोरोफ्लोरोकार्बन के नाम से, सीएफसी, ठीक है। चलो वायुमंडल में किस भाग में पर्याप्त ओजोन पाया जाता है? तो हमको पता है समताप मंडल, आपने पढ़ा होगा, है ना, एक एक लेयर समताप मंडल में होता है, किस भाग में ओजोन पाया जाता है, ठीक है। डॉब्सन इकाई से वायुमंडल में किसकी मोटाई का मापन अब भी पढ़े थे हम लोग, ओजोन परत, ओजोन परत डॉब्सन इकाई, ठीक है, इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है, आईयूसीएन ने रेड डाटा बुक में क्या प्रकाशित किया? हमको पता है जो और संकटापन्न जो जीव थे उनके बारे में इसमें दिया गया है आईयूसीएन के रेड डाटा बुक में, ठीक है। चलो ये इंपॉर्टेंट, ये पिछले साल के क्वेश्चन में पूछा गया था, सुरक्षा छतरी, ठीक है, पिछले साल के क्वेश्चन में आया है ये 2022 में, किस परत को कहते हैं। काफी कंफ्यूज हुए थे बच्चे लोग भी, जब एग्जाम मेरा ड्यूटी लगा था मैं देखी हूँ तो समझ नहीं आया था किसमें का है। ठीक है, तो याद रखेंगे सुरक्षा छतरी ओजोन परत को ही सुरक्षा छतरी कहते हैं। उस समय याद नहीं आ रहा था, जब पढ़ रही थी तब, पढ़ा रही थी तब एकदम दिमाग से ही हट गया था कि सुरक्षा छतरी ओजोन परत कहते हैं। तो इस बार आप, आप लोग को बता देती हूँ, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाने के संभावनाएं ज्यादा है। ठीक है, तो आई होप ये टॉपिक आप लोग को समझ आया होगा। पांच अंक का, सॉरी आपके फिफ्थ यूनिट का, पांचवें यूनिट का एक अंक का जो प्रश्न है फटाफट खत्म हो गया। अब हम बात करेंगे तीन अंक के प्रश्नों के ऊपर, जितने एक अंक के बनते बता दी हूँ। अब तीन अंक के प्रश्न के ऊपर बन, बनेगा जितना, क्योंकि तीन अंक का बहुत सारा पूछे जाने वाला है। ठीक है, तो घबराओ नहीं, मेरे से जुड़े रहो, मैं फटाफट कर, खत्म कर दूंगी, आपका पूरा यूनिट कंप्लीट कर दूंगी। तो चलिए भाई मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद। आज का सेशन हमारा खत्म हो गया, मिशन 2023। और आगे लगता है कि कोई और टॉपिक लग रहा है कि कोई टॉपिक मैम प्लीज इसको बता दो, तो फिर मैं आप लोग मुझे कमेंट करोगे तो मैं जरूर उसको बताऊंगी। ठीक है, तो चलिए भाई इजाजत दीजिए, धन्यवाद।